गाउं देहात में मतदान के दौरान ही चुनावी रंजिश का दौर भी शुरू हो गया बहा के खेडा राठोर में एक युवक ने दबंगों के खिलाफ मारपीट और गाउं से निकालने की धमकी की तहरीर दी है इस युवक का आरोप है कि गाउं जाती विशेश के लोगों का है वह लोग अपने समर्थक प्रत्याशी को वोट चाहते थे इसलिए उनके साथ मारपीट की गई गाउं देहात में पोलिस की चुनावती मतदान के दौरान से ही शुरू हो गई बहा के गौसिली गाउं में एक युवक ने जाती विशेश के कहने पर उनके समर्थक प्रत्याशी को वोट नहीं दिया तो इन दवंगों ने मतदान करने वाले युवक को मतदान केंद्र के बाहर ही पीट दिया इन तस्वीरों में युवक की पीट पर चोट के गहरे निश्रान साफ नजर आ रही है इस युवक ने थाना खेडा, राठोर में दवंगों के खिलाफ मार पीट, जान से मारने की धमकी और गाउं से बाहर निकालने की तहरीर दी है पुलिस ने तहरीर मिलते ही कारवाही करना शुरू कर दिया है सीन्यूस के लिए विजब अगेल की रिपोर्ट